नमस्कार, आप सभी का AGAINSTCORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत बिहार राज्य सूचना आयोग के सूचना आयुक्त द्वारा एक गजब सा मुझे सलाह दिया गया। कल मैं एक सुनवाई, एक शिकायत बात से संबंधित कर रहा था, जिसमें शिकायत यह था कि एक पंचायत सेवक, ग्राम पंचायत सेवक ने मेरे आवेदन को लिया नहीं था। अब लेकिन लिया था या नहीं लिया था, इसे प्रमाणित करना कुछ कठिन सा आयोग को लगा। आप लोग देखें, ये बात संख्या है दो सौ संतानवे दो हज़ार बीस इक्कीस, जिसकी सुनवाई सत्ताईस छः बाईस को ही हुई थी और अगली तिथि थी बारह नौ दो हज़ार बाईस, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं। कल की सुनवाई में मैं उपस्थित हुआ, इसलिए कल वीडियो मैं नहीं बना पाया था। आज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि मेरा शिकायत क्या था। मैंने शिकायत किया था कि पंचायत सेवक मेरे आवेदन को नहीं लिया, पंचायत नहीं आता है, इस कारण डाक द्वारा जो है लौटा दिया गया। यह प्रपत्र को था, देख रहे हैं, जिसमें मैंने यह शिकायत बात किया था धारा 18 के तहत। आप लोग देख रहे हैं, मैं आप लोगों को स्पष्ट दिखा रहा हूँ। और ये है मेरे द्वारा डाक को जो वापस किया गया था, इसमें लिखा गया है कि पंच प्राप्तकर्ता पंचायत नहीं आता इसलिए वापस किया, और इसमें छः दिन डाक के माध्यम से दिखाया गया है कि उसे डाक के द्वारा भेजा गया था अठारह, उन्नीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। पुनः मैंने दोबारा भी पत्र भेजा था जिसमें भी यही लिखा गया, प्राप्तकर्ता पंचायत कार्यालय नहीं आता इसलिए वापस किया। यह सोलह ग्यारह उन्नीस को है, इसमें भी यह छः दिन तक पंचायत नहीं आए थे। इसी संबंध में मैंने एक suchna aayog में शिकायत किया था, लेकिन suchna आयुक्त द्वारा मुझे यह कहकर मेरे वाद को खारिज कर दिया गया कि इससे यह साबित नहीं होता है कि लोक सूचना पदाधिकारी ने मेरे आवेदन को लेने से इनकार कर दिया। अब यह समझने वाली बात है कि इस स्थिति में हम सूचना प्राप्त करने वाले आवेदक को, rti कार्यकर्ता को अब क्या करना चाहिए। यह suchna aayog ने मेरे बात को यह कहकर ही खारिज कर दिया कि पंचायत सेवक ने जानबूझकर सूचना लेने से मना नहीं किया है। अब आप लोग इसे क्या कहेंगे, क्या करना चाहिए? यदि कोई उचित जानकार, उचित सलाहकार हो तो मुझे अवश्य कमेंट कर बताएंगे कि इस विषय में क्या करें या क्या करना चाहिए। इसमें कौन दोषी हैं, लोक सूचना पदाधिकारी दोषी हैं या डाक वाले दोषी हैं या suchna आयुक्त ने जो मेरे वाद को खारिज किया है वो दोषी हैं। इसकी जानकारी हमें अवश्य देंगे। जय हिंद।